किसी जन्पत्री दौरा आपने कार्च कालका लेखा जोखा अगर किसी पुष्टक में समेटा गया हूँ इस बात की तस्दीक करता है कि जब रुष्टक दौरा नयाब उधारण प्यस किया गया कि कोई हिमाकत नहीं कर सकता है राजनीती में कोई जन्पत्री दें जब चुनाव लड़ता है फिर दुबारा तो पुस्तक इस तरह का जो वादा पत्र होता है कि हम क्या करेंगे यह जारी करता है कभी यह जारी नहीं करता कि हमने क्या किया है वह वही कर सकता है जिसके तरह सही माएने में जुबान ही नहीं जमीनी काम किया गया हो हमको सबसे पहले आपको हम तस्मीर दिखाते हैं अपने कार्जकाल का लेखा जोखा इस विकास पुस्तिका में समिटने कांग काम किया गया है हर बार वह कहा करते हैं किस ब्यक्तिकत रूप से चब मुलकात हो या साजनी कार्जका में सिर्कत करें तो हर बार यह बात कहते हैं कि 30 साल पर हमारा तीन साल भारी है तीन साल तो हम कहा रहे हैं पुरे विधान सभाच्षेतरे भेज़ेगे, हमारे साथ लोग है, जो जैमेम के नेता है, और यहां मौझूद है, मिठले ठाकोजी के साथ यह मौझूद है, हमारे साथ पूर्वर सामसात कामेसर बैठा जी भी है, जो सामिल हुए है कल ही जारखन मुक्ति मुर्चा में, कोई जन परतनीध ही, इस चुनाओ जब लड़ता है, तो वादा पुष्टिका बनाता है, कि हम यह अगले बार में यह काम करेंगे, कभी किसी ने दावा पुष्टिका जारी नहीं किया, हिमाकत करना बहुत बड़ी बात है, वही कर सकता है, जिसको दोरा सही मायने में काम किया हमने पहले भी बोल चुका है, बार बार बोल रहे हैं, कि संसद्य इतिहास में अगर देखा जाए और गढ़वा विधान सभा का इतिहास देखा जाए, तो जितने भी लोग राज किया, जितने भी लोग विधायक बना, वह अपने एक भी योजना, एक भी ऐसे जो जन मानस का विकास के लिए एक पस्तुत देदे, पेश कर दे, और आज का जो हमारा जो विधायक है, और इनको मंत्री बना, जब से मंत्री बनने के बार, गढ़वा जिला का विकास, आज गढ़वा जिला आतिहासी, धोरोहर के रूप में जाना जा रहा है, आप गढ़वा जिला का सहर को अगर देखेंगे जिला का महानगरी तो जिला होता है न गड़वा होता है तो गड़वा जिला महानगरी में जो आज एक अतिहासिक धरोहर के दुट में जना जरा है और आने वाला जुग-चुग इतिहास इसका इयाद करेगा लेकिन अगर तीछे इतिहास में अगर आ नहीं मिलेगा तो आज सबसे बड़ा चीज जो है एक तरफ विकास पुरुस का मामला जो बोलता है लोग कहता है कि विकास पुरुस है तो अपने आप में यह अस्थापित हो गया मिठलेश ठाको दुबरा नहीं यह जन्मारस के दुबरा जो अस्थापित हो गया कि गढ़व आपके सिस ने तो एक पुष्टिका जारी किया गया आपके सिस दौरा कि हमने क्या काम किया है यह वही कर सकता है जिसके दौरा सही माइने में कुछ किया गया लिशित रूप से हमारे सिस्य मानिये मिठलेश जी नों जो काम किया मैं देख रहा हूं 15 वर्सों तो नहीं सो ब किया गणवा ती किस्ल जीड़ा बना रहा उन लोगों को पूर विधायकों के सह में कहीं दिदी कॉलेज खूला नहीं आज हमारा विधैक, मिध्लेस लुमरिया में पहली भीध्यारा को कर्मित किया, प्रियास किया और खुला, तो मिध्लेस ठंकूर ने खुला. मैं गड़वा के सभी मान्ये मददाओं संरोड करता हूँ क्यों जाट पर पाट पर बोर्ट नहीं देकर विकास के नाम पर बोर्ट रहें सर पहली बार आप देखे हूँ इतने सालों से राजिती में सक्रिय हैं कि किसी जनपतीन देवरा विकास पुस्तिका जारी कर दिया गया हो अब छेतर में जाने वाला है पुरे पिदाल सभा छेतर में किसी नहीं माकत किया हो ये विकास पुष्टिका जो पहले जारी किया गया है इस बात का सबूत है कि कोई लूकी छिपी बात रही है हाथ में आप पुष्टिका ले और दोरा करके अपनी आखों से अलोकन कर ले ये जितनी भी चीज़े लिखी हुई है या जितना भी विकास कार्ज है ये 100% सही है कि नहीं है 100% आप सही चीज़ों को पाएंगे इतना ही नहीं आप धार मिक्स सेक्शन में लेंगे जहां धाम बाबा और कहीं जाना होता है अजबे शरीफ तियातरी बस लगी रहती है इन चीज़ों को भी इन्होंने टच्च किया सोशल आपकार्जों में लें किसी गरीब लड़की की साधी के बारे में अगर मालूम होता है तो उसके हां आर्थिक के वज़ा कर उसको आँसू पोचने का युन्होंने मितलेस जीने जाकर के काम के यह सब अजनुबा और अनौखी चीज है बिजली के लिए जहां करवा की वासी रोया करते थे वो बिजली की बिजली रानी सबसे पहले गरवा में आई और हम सब को कितनी राहत मिली है उस बिजली से और 5 साल तक मिलती है और मिलती रहेगी और इनी सब बातों के साथ हम ये कहूंगा कि हाँ का सब चीज के लंबी फिरिष्ट है जो सब चीजों का आप देखेंगे के ऐसे विकास पुरुष इनसान को आदमी को हर तरह से जाद पात से हट करके एक विकास के नाम पर और अपने कलवा का नाम जिन्होंने उचा किया है और आज खास तोर से जो यहाँ पर इस सब सारी चीज़े देखने को मिल रही है कलवा का नाम बहुत उचा है मैं सब से यही कहूंगा कि तेरा तारीख माने वाला जो इलेक्शन का दिन है आप एक तम हंडेट परसेंट अपने जो भी घर में है महिलाएं या सारे लोगों को ले जा करके आप जे बीम के तिरधनूस के निशान पर इनको विज़ई बना करके दोबारा मौका दें जो च लगी है कभी एक अपनी अपनी प्लभि कुले रही आपनी प्रभ्णदी को पुस्तक में इसका में सिमट नहीं पाएगा ठाई साल ती साल पर भारी धाई साल है अब धाई साल को समेठा गया है कुष्टक में यह वही कर सकता है बृंदर जी जिसके दौरा सही मायने में जम और वह वह वी दो साल में सीबी या वीडी लगातार दोड़ाते रहा उस बीच में विकास जो कहिए हैं खासकर हमारे मित्यस भजी है यह काबले तारीफ है अब रोधी भी इनके प्रसंसा कर रहे हैं वक्स तो छोड़ी प्रसंसा कर रहे हैं कि इस पार एक तनिमान नहीं दो से उपर भोट ला करके गढ़वा की जनता इनको बिधाई बनाने काम करेगी और तीज़ जो शाब हमारा है वह आज अबाद होगा और सरकार विमारी होगी मजबूति के साथ हम लों लग गया है और मैं वादा करता हूं कि पहले मितलस भीया अकेला वसुना करें बिरंदर स अब मजबूति के साथ छोटा भाई आपका कारवान को आगे बहाने काम करें सही बात दिन बाद दिन कारवान बढ़ता जारा है मार सब्द केंदरी परोक्ता धिरेल दुबे जी है किसी के दवरा किसी जन्रपती दवरा ऐसा साथ देखने को मिला इतने साल के पद्रिकारता देकि ये पाँ साल का तो लेखा जोखा है लेकिन हम आगरा करेंगे मानिय मंत्री जिसे कि ये लेखा जोखा तो जन्ता के बीच जाएगा तो जन्ता पढ़ लेगी मिडिया के मात्यम से भी जा रहा है हमारे जो बरिष्ट गार्जियन अभिभावक हैं विभीन समाजिक टेनिस बास्केट बॉल और बॉलीबॉल इत्यादी के लिए जो बनकर रेडी जब होगा तो घड़वा की खुबसूरती में कैसे चार चान लगाएगा और खिलाडियों के लिए कैसे बेहतर काम करेगा इसके बारे में जब दानरोना दिन में मरीन ड्राइब बनके तयार हो कि एक बार प्रेस मिडिया के माजम से प्रेस वारता करके छोटा सा वीजन जो उन्होंने कलपना किया है गड़वा को लेकर उसके बारे में भी चर्चा करेंगे मंत्री जहरबाद यह बात कहा करते हैं कि जब हम संघर्ष कर रहे थे तो लोगों की पीड़ा देखकर भावख हो जाते थे और उसमें हमने संकल्प लिया था आँ जुनाव में जो आधी मिला हमको कम ही मिला पांक सल में हमने जुनाव वादा पुरा नहीं किया बलकि संकल्प पूरा किया और उस खुआप को पूरा किया जो हमने पिड़ा को देखा था देखिए बेवाक गठवन दंदल के महा नायक है मितले स्ठाकूर यहां पे मैं कॉंग्रेस रिपरजेंट करने यहां आया हूँ जहां तक बात रही यह भीकास के काम की आप पूछ रहें कि किताब क्यों जारी करना पड़ा तो जनता की आदालत पांच साल में एक बार लगती है यह माने परमपरा है जनता की आदालत में यह लिखित और्गुमेंट है यह पुस्तक नहीं है इसे कोई पुस्तक का रूप देता होगा मैं नहीं जानता मैं इसको written argument देता हूँ कि ये मेरा गटवंधन दल का written argument है हमारे गटवंधन के परत्यासी का written argument है जनता के दरवार में रागई बात आपने कहा कि विकास के और तो विकास के और काम हमारे pipeline में है जैसे pump नहर से गिरा करके सडकों के मामले में हुआ pump नहर से पानी गिरा करके 10 छोटे छोटे डैमो को ये करना है पानी देना है कनहर से सोन से, कोयल से, भी भी परियोजनाओं से वो काम हमारा pipeline में है नलजल योजना का काम अभी बहुत जगों पर अपुर्ण है जो हमारा pipeline में है कहीं ठंकी नहीं बना है कुछ है, थोड़ी थोड़ी टेकनिकल चीजों के चलते 10-5 परसेंट के चलते रुका हुआ है और वैसे भी आप लोगों का ही सर्वे बता रहा है कि इस राज्य में गठबन भाजपा को जाड़ू लग गया है हम लोग नहीं जानते ये मिडिया के हावाले फोर्त स्टेज के हावाले से खाबर आ रहा है और अगर कोई चमतकार मोधी सरकार नहीं हुआ पूस्चमतकार को हम लोग परणाम करते हैं जिसे हर्याना में भे हुआ और जगह भी हुआ तो अगर कोई चमतकार नहीं हुआ तो जारखंड में भुलंदी के साथ लोट रही है और पलामू में साई दिन कोई एक दो सीट मिले नौ में साथ सीट जरूर गठबंदन जीत के आ रहा है हमारे साथ मिठले ठाकुर जी के मित्र है आपके मित्र ने पुष्टिका जारी करना बहुत बड़ी बात होती है कि हमने क्या किया बताने कि हिमाकत वही कर सकता है हिम्बत कर सकता है इसके दोरा सही मैने में सरजमीन पर काम किया गए सबसे पहले तो आज बहुत ही हो रहा है खुशी के ये विकास पुस्तिका का आज भी भी मोचन हुआ और मीडिया के सारे लोग के सामने ये एक अच्छा तस्वीर पेस किया गया मैं पहले बताना चाह रहा हूँ कि मैं धारखन मुक्ति मुर्चा का एक संसापक्स रहा हूं सज़स धारखन मुक्ति मुर्चा का पांस साल 2009 से 2014 तक जिला धेज भी रहा हूं लेकिन आज भी भीड ये लोग गड़वा का अभिकास ये सारी चीजों को देख करके अपने आप में गर्व मसूस हो रहा है कि मैं अपने मित्र को 2009 में गड़वा के धर्ती पर राजनितिक फटल पर उतारा था और वहां से हम लोग संघर्ष करके 10 साल संघर्ष किया अपनी बातों को जनता तक पहुचाया अब 2009 में से लेक करके 2019 तक का जो संघर्ष था उसका उसी का आशिरवाद 2019 में जनता ने आशिरवाद दिया और मानिय मंत्री मिश्लिष ठाकुर को एक मोका दिया मोका देने के बाद करोना आगया, ढ़्याइ साल करोना में लगया, सही माणों में इस पुस्थिका पर पांस साल का विकास निका है, लेकि सही माणों में 28 साल का विकास धाई साल में मानिय मंत्री मितलेश्मा ठाकुर ने जो गड़वा का जो विकास किया वो हम समझते हैं कि जारखंड में किसी भी विदान सवा में इतना विकास नहीं हुआ और इसके लिए हम लोग गर महसुस करते हैं और बेक्तिकत रूप से मैं गर महसुस करता हूँ कि मैं एक ऐसे मित्र को यहाँ लाया गड़वा के धर्ती पर जिसने गड़वा को एक नया रूप दिया एक इतिहास बना दिया और चांदी के तरह चमका दिया आगे अगर यहां की जनता फिर आसिरवात देती है फिर एक मुका देती है ता आगे पान साल में गड़वा मैं विश्वास दिलाता हूँ कि सोना के तरह चमकेगा यहां और जनता से अपील करना चाहता हूँ कि आप लोग सभी लोग जाती धर्म को भूल करके सभी लोग फिर से एक बार माने मंतरी मितलिस्मा ठाकुर को यहां मुका दीजिए और उसके बाद एक विकास की जो नया इतिहास है इतिहास रच करके हम लोग देखाए इतिहास रचा गया है मरसत मुला मुटच जिलादर्श रचा जो बेजी है भावी इक जो पुस्तिका आपके हाथों में पुस्तिका में पान सल भले लिखा गया हो लेकिन धाई सल का विकास सिम्टा हुआ इसमें मंतरी जहरबात यह बात कहा करते हैं कि 30 साल पर मेरा सही बात है 3 साल भारी है किस रूप यह देखने वाली बात है और हम लोग जूठा ना तारीब कर सकते हैं ना जूठा वादा ना जूठा बात कर सकते हैं क्योंकि पूरा विधान सभा के लोग देख रहे हैं आकि पक्ष चुनाज के समय आता था उनका एक या दो पेज चपा रहता था ने उसमें जया ग्रंद्व उजागर किया गए और अगर सारे कारे लिख दिये जाएं तो साइद एक jin देगए तो हमने पहली बार देखा है कि 20 साल में जो कारे किये गए है उसका एक पुस्तक छपके आया है और ये पुस्तक देखिए लोगों तक पहुचाने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि लोगों को मालूम है कि विकास क्या हुआ है कहां तक हुआ है ये पुस्तक तो वैसे जगह के लिए है जहां सुदूरवरती इलाका है लोग सिर्फ उनका नाम जानते हैं पहस्चानते भी हैं और उनके पास जो कारे हुए है उनको जानते हैं हम आपको बता दें कि ऐसे ऐसे बातों को बर्गलाया जा रहा है जहां गरीब से गरीब जहां गरीब तबके के लोग है वहां जाकर लोग बर्गला रहे हैं उनको और उनके परिवार वाले खुलके तो मैं नहीं बोल सकती उनके परिवार वाले कह रहे हैं कि आप 13 तारी को हमको भोड़ दीजे और 13 तारी को भोड़ दीजेगा 12 तारी को हमको आपको हम एक हक्ता का मजूरी देंगे ये बात खुल के सामने आ रही है तो ये बड़ा दुख की बात है कि गरीब को क्या आप पांच दिन के मजूरी में तोलना चाहते हैं और ये बात खुल कर सामने आ र पैसे देकर तो क्या आप गरीब का मजाख ही बना रहा है न हमारे एक मंत्री जी है जो हर गरीब हो अमीर हो सबको बराबर लाना चाहते हैं मुझे नहीं चाहते है कि कोई गरीब रहे जैसे हमारी सरकार देखिए महिलाओं के लिए खास तोर पर महिलाओं के लिए इतनी बड़ी-बड़ी योजनाएं लाइं है और मैयां सम्मान योजना लाकर तो उन्हें और ही करवानित कर दिया है और हमारी सरकार की जो देन है ये मैं जीला परिशत की अपने अधियक्ष भी हूँ तो उसके नाते जो टीम हमने खड़ा किया है वो टीम खड़ा करने का में मकसद जो है आवाज दिख रहा है धरातल पर है जो हमने मेहनत किया है दिन रात एक करके जो मेहनत किया है वो धरातल पर है तो आज महीलाओं को समझाने के लिए पताने के लिए हमको भी अच्छा लगता है कि हमारी सरकार ने उनके लिए इतना सारा कारे किया है तो ये बताने वाली बात है अब वही लोग वहां जाकर अगर ये बात कहें तो ये दखिए बिकास की बात हो लड़ाई हो तो अच्छी बात लगती है कि हमने किया किया आपने किया लेकिन उनके द्वारा जो है कि वो गरीब वो तॉला जा रहा है कि हम आपको एक सफ्ता का मजूरी दे देदें उनके परिवार द्वारा गरीबों को चला जा रहा है तो हम कहेंगे कि गरीब को मजाग बनाये जा रहा है और हमारे मंत्री जी है गरीबी मिटाना चाह रहे है और वो है कि गरीब को गरीब ही रहने देना चाहते है कि भोट का जब समय आएगा तो हम उनको पैसे से खरीद लेंगे यह जूटा भी कास नहीं है यह जूटा नहीं है क्योंकि हम लोग जहां भी जाते हैं मंदीर हो मस्जिद हो ऐसे ऐसे मतलब जो धर्म का स्थान है वहां पर जाके हम लोग यह बात करते हैं लोगों के बीच में जूटा परचार परसार नहीं करते हैं मंदीर में हम लोग खड़ा हो के ऐसी बाते करते हैं कि हमारे विकास जो हमारे विकास पूरुस है माननीय मंत्री जी उनके द्वारा कितना कारे किया गया है सबसे बड़ी बात है कि आप किसी को परगला सकते हैं बेक्ति को लिए किये गए बिकास को जुठला नहीं सकते हैं सम्भू जी पुष्टिका आपके पास है बांत अले का बिकास डाई साल के ओधी में सिम्टा हुआ है देखिए आज ये बताने की आउसकता सबसे पहले तो मैं आपको बताए दूँ आप हमारे मित्र भी है सबसे बड़ी बात है कि आज पिकास के लेकर के हमको बताने की आउसकता इसलिए नहीं है क्योंकि आप सबों से जहां न जाये रभ वहां जाये कब आप लोगं का कलम जो है बहुत दूर तक जाता है आज गर्वा का लुक के बारे में बताने क्या है गर्वा का लुक जो है राइची के तरह दिखने लगा आने वाला समय में अभी जो तेरा तारीक वोट पड़ेगा इसके बाद जो सरकार बनेगी तो मैं समझता हूँ कि ये दिली के तरह दिली के लूप में नज़र आएगा फिर गड़वा और जहारखन में धेमन जी की सरकार और मानिय मंत्री जी कि दोनों का जोड़ी जो है ये बताने की जोतने है कि पूरे जहारखन में दीसा और दासा बदल दिया है अभी देखिए अभी जो है मैया सम्मान रुजना के लिए करके अभी एक हजार उपे का जो दिया गया है मैं समझता हूँ कि आने वाला दिसंबर के बाद से एक हजार को बढ़ा करके पचीस सो कर दिया जाएगा अब पचीस सो में इनको मिलने लेगा और कभी हम देख रहा है कि अभी शाबितरी भाई फूले से लिके बहुत सा इसा जो है गरीबों के लिए खा गया कि जेकर पैर में फाटे बिवाए तो आज गरीबों के हित में वास्तों में हमन जी की सरकार और मान्य मंत्री जी के जोड़ी जो है मिलकरके इनके लिए रूबारूर जमीन पर उतारने का काम कर रहा है मैं समझता हूं कि आने वाला तेरह तारी को और अभी जो सरकार जारखन में बनने से कोई रूप नहीं पा रहा है क्योंकि गड़वा जिला में हम दो विधान सबास लड़ रहे हैं नगर भौनात पूर और गड़वा हम दोनों जीट जीत रहे हैं और जारखन में सरकार बन संबो जी और मिठलेश ठाकुजी द्वरा जिस संकल्प के साथ और जिस कौप देखने के बाद विधायक बनने के बाद जो अभियान शुरू किया गया विकास अभियान वो अभिकास अभियान इस पुस्तक में सिम्टा हुआ है आपको शुरुवात नहीं हमने दिखाया कि पुस्तक में सिम्टा हुआ है विकास पांच साल का कार्जकाल किसी विधायक होता है लेकिन मात्र 12 साल मिला मिठलेश ठाकुर को मिठलेश ठाकुजी ने वह काम करके दिखाया जो इस पुस्तक में है हम एक बार फिर से कहेंगे अब समय आ गया है विचार करना आपको है किसने आप बिधायक बनकर गणवा विधान से बाच्छेतर का जुबानी काम किया और किसने जमीनी काम किया या सोचना आपको है विवियम का बटन दबाना आपको है अपना बिधायक चुनना आपको है दन्यवाद